अपना एक बहुत खूबसूरत सा पौधा, बहुत खुशबूदार पौधा आज फिर से आप सभी का स्वागत करने के लिए तैयार है। पौधा कौन सा है आप सभी लोगों ने पहचान ही लिया होगा, अपना Madukamini. कुछ लोग मुर्राया के नाम से भी जानते हैं, पर ज़्यादातर इसको हम लोग पुकारते हैं Madukamini के नाम से। ये देखिए, जब ये फूल मुरझाने लगते हैं तो चांद सितारों की तरह बिखर जाते हैं अपने आसपास। नमस्कार, Wasty Besty पर आप सभी का ढेर सारा स्वागत करता है आज का यही ढेर सारे खुशबू वाला पौधा। इस पौधे की टोटल केयरिंग तो मैं बता ही चुकी हूँ, अभी कुछ दिन पहले एक वीडियो शेयर किया था जहाँ पर इस पौधे के बारे में सारी चर्चा हो चुकी है, कितनी धूप चाहिए, कितना पानी चाहिए, कितनी खाद चाहिए, सब कुछ। पर आज मैं फिर से आई हूँ इस पौधे के साथ इसके खूबसूरत से बीज दिखाने, इसलिए कि अगर आपके पास ये पौधा है तो आप बहुत आसानी से कटिंग से ढेरों पौधे बना सकते हैं। पर कटिंग से कई बार किसी किसी के पौधे नहीं उगते हैं, तो बस ये बताना चाहती हूँ कि इस पौधे में इस तरह के देखिए बीज भी लगते हैं और इन बीजों से आप बड़ी आसानी के साथ ढेर सारे पौधे उगा सकते हैं। बीज बनना एक स्वाभाविक सी प्रक्रिया है किसी पौधे के लिए, पर ये छोटी-छोटी बातें इसलिए बतानी ज़रूरी हो जाती हैं क्योंकि आप में से कई सारे लोग बीच-बीच में बीजों के बारे में पूछते रहते हैं और मुझे बताते हुए थोड़ा सा खेद हो रहा है कि जब आप कच्चे बीजों की फ़ोटो शेयर करते हैं तो आप ज़रा उसको लॉजिकली सोचिए। किसी भी पौधे का बीज तभी पनपेगा जब वो बीज अपने आप में परिपक्व हो चुका होगा। अगर आपने कच्चा बीज तोड़ लिया तो आप सोचिए उससे पौधा कैसे बनेगा। जब तक आप बीज को पकने नहीं देंगे तब तक उस बीज का जीवन निरर्थक है। ये देखिए, कच्चे बीज होते हैं कुछ इस तरह के, और यही बीज जब पक जाते हैं तो लाल रंग के हो जाते हैं। आप सभी को अंतर साफ नज़र आ रहा है, पर बहुत सारे मेरे भाई बहन ऐसे हैं जो गांव देहात से नहीं जुड़े, कभी पेड़ पौधों को नहीं किया, तो कई बार इन छोटी-छोटी बातों पे ध्यान नहीं जाता। पर आप बस एक बात ध्यान रखिए कि बीज आपका सब्जी का हो, फल का हो, फूलों का हो, पर उस बीज को आपको अच्छे से पकाना है, तभी उस बीज से एक स्वस्थ पौधा तैयार होगा, है ना। यहाँ पर देखिए, ये कुछ बीज मेरे पूरी तौर पे पक के तैयार हो चुके हैं, तो इनको मैंने तोड़ के रख लिया। और ये काफ़ी महंगा मिलता है पौधा, तो इस तरह के बीज अगर आप हार्वेस्ट करके रखेंगे तो किसी ज़रूरतमंद को दे सकते हैं। आपके आसपास बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो इस पौधे को उगाना चाहते होंगे, तो कुछ हार्वेस्ट करके रख लीजिए और जिनकी ज़रूरत नहीं है उनको तोड़ के फेंक दीजिए, क्योंकि इसमें बीज भी काफ़ी सारी मात्रा में लगते हैं, तो ज़रूरत भर के लिए कुछ बीज बना लीजिए। बहुत ज़्यादा बनाएंगे तो अननेसेसरी पौधा अपनी एनर्जी इन बीजों को बनाने में लगाएगा, जो कि कहीं से भी समझदारी का काम नहीं है। वीडियो काम का लगा हो तो लाइक करिए, सभी अपनों को शेयर कर दीजिए और मिलती हूँ किसी अगले वीडियो के साथ, तो थोड़ा सा इंतज़ार कर लीजिए। धन्यवाद।